Welcome back Hamdan and family कैसे हैं आप सब? खैरियत से मैं हूँ नादिर यामीन। अच्छा आज हमदान मेरे साथ है और बहुत शरारतें करें। अच्छा आज मैं आप लोगों के लिए एक फ़ेवरेट चीज़ लाया हूँ और वो मैं आपको बल्कि दिखाऊँगा भी और सुनाऊँगा भी। तो एक बंदा मेरा वेट कर रहा है, मैं बाहर उसको वेट करवा के आया हूँ और वो यहाँ से गुजर रहा था। मेरा दिल हुआ कि यार वो चीज़ जो है ना उसकी रिकॉर्ड की जाए। तो चलें आपको सुना हमदान चलें आपको सुनाते हैं। तो मैं उस शख्स के करीब पहुँच चुका हूँ, वो यहाँ से गुजर रहा था और मैंने उसको देखा, मैंने उसको रोका, मैंने कहा आप रुको और मैं आपकी ये चीज़ रिकॉर्ड करूँगा और ये मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं आप लोगों से ये चीज़ शेयर कर रहा हूँ। तो क्या नाम है आपका?
अली रज़ा।
अली रज़ा, क्या करते हो?
नाते वगैरह पढ़ता हूँ।
नाते पढ़ते हो। कितने साल के हो?
बारह साल।
बारह साल के हैं भाई अली रज़ा और माशाल्लाह इनकी आवाज़ इतनी प्यारी है कि मैं अभी दुकान जा रहा था कुछ लेने के लिए, तो यहाँ से मेरा गुजरना हुआ अपनी गली से, तो इनकी आवाज़ मैंने सुनी, उनको मैंने रोका, मैंने कहा रुको मुझे तुमसे काम है, और ये इन्होंने मेरे लिए वेट किया। तो क्या सुना रहे हो आप मुझे?
नात।
कौन सी?
करम मांगता हूँ अता
चलो चलते हैं इनकी नात की तरफ और मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों को बहुत अच्छी लगेगी।
करम मांगता हूँ अता मांगता हूँ इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ करम मांगता हूँ। अता की तू शान करीमी का सदका दिला दे इलाही रहीमी का सदका ना मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे तेरा हूँ के तुझे से दुआ मांगता हूँ करम मांगता हूँ। जो मुफलिस है उनको दौलत।
अता कर।
आमीन।
जो बीमार है उनको सेहत अता कर। मरीज़ों के खातिर शिफा मांगता हूँ। इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ। मेरी जो बहन है का वारी है मौला, उन्हें नेक रिश्ता अता कर दे मौला। ये नादान गुलछे कुछ नहीं जिनके पल्ले, उन्हें भी दिखा दे शर्म के तू जलवे। फड़कते झड़कते शरारे बुझा दे, उन्हें भी तूने के गुलशन बना दे। हमें लानमा की रिदा मांगता हूँ। इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ। इलाही तुझे वास्ता पंज तने का, सदका ज़हरा रिदा मांगता हूँ। इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ।
तो आपने सुना अली रज़ा का कलाम, माशाल्लाह इतना प्यारा उन्होंने पढ़ा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा और मेरा दिल कर रहा है कि मैं बार बार सुनूँ। तो मैं मज़ीद सुनूँगा और मैं इनसे काफ़ी देर बातें भी करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोगों को ये पसंद आया होगा। लेकिन अभी इसके साथ साथ और भी बहुत कुछ है, और वो क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। वो ये है कि आज मेरी जो मिसेस हैं वो बना रही हैं खाने में कढ़ी कौसा। तो मेरी कोशिश होगी कि शायद अली रज़ा तक भी मैं आज अली रज़ा को अपनी तरफ से कढ़ी कौसा भी खिलाऊँ और ख़ुद भी खाऊँगा और आप लोगों को भी दिखाऊँगा फैमिली के साथ। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को नात अच्छी लगी होगी। तो अभी हम चलेंगे अपनी कड़ी खौसा की रेसिपी की तरफ़, जब तक मैं अली रज़ा से थोड़ी गपशप कर लूँ। तो मिलते हैं थोड़ी देर के बाद।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं my YouTube channel Hamdan and family. अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ कड़ी खौसा। यहाँ पर कड़ी जो है ऑलमोस्ट तो नहीं कह सकते, बस हो रही है, क्योंकि देखें गैस बहुत कम आ रही है। और इस गैस पे ये इतनी भी पक गई है तो गनीमत है। यहाँ पर मैंने आधा किलो के करीब चिकन का कीमा लिया है। कीमा नहीं, बस छोटे छोटे से चंक्स हैं, क्योंकि मुझे खौसे के अंदर थोड़ा सा इसके चंक्स बड़े अच्छे लगते हैं। और बाहर डॉगी देखें कितना शोर कर रहे हैं। और यहाँ पर टमाटर के स्लाइसेस कर लिए हैं, ऑनियन ऑनियन स्टाइल प्याज जो है वो चॉप कर ली है। और हम इसका बैटर बनाएंगे तीनों चीज़ों का। खौसे के ऊपर जो डेकोरेट होता है वो आप चाहें तो इधर बीफ भी ले सकते हैं या बकरे का मटन भी ले सकते हैं, बीफ भी ले सकते हैं। मुझे चिकन जल्दी फ्राई हो जाता है, टाइम भी शॉर्ट था और क्या नाम है ना, फिर हम ग्रॉसरी करने गए तो क्या नाम है <clears throat> गले में ख़राश हो गई। ग्रॉसरी करने गए तो वहाँ पर देर हो गई, इस वजह से खौसा बनाने में भी थोड़ा लेट हो जाएगा। और यहाँ पर हमारी स्पैगेटी रखी है, ठीक है, ये बाद में बॉईल करूँगी। सबसे पहले बैटर तैयार कर लेते हैं। सॉरी बैटर कह रही हूँ। सबसे पहले हम अपना ये भुना हुआ चिकन का जो है कीमा टाइप का ये तैयार कर लेते हैं। अक्सर ना मैं बोलते बोलते भूल जाती हूँ <laughs> कि चीज़ को क्या नाम देना है, तो <laughs> आप लोग एडजस्ट करें, थोड़ा सा समझ जाएं कि मैं क्या कहने जा रही हूँ। तो जब रेडी हो जाएगा तो मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। ये नॉर्मली बनेगा, जैसे हल्का सा ऑयल में प्याज सौटे करके उसके बाद टमाटर डाल, चिकन का ये डालना है, अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, पिसा हुआ धनिया, नमक, हल्की सी मिर्चें, that's it enough. और उसके बाद टमाटर डाल दें, टमाटर गल जाए, चिकन गल जाए और अच्छे तरीके से जब ऑयल ऊपर आ जाए तो भून के आपने मतलब जैसे अपने खोसे के ऊपर सर्व करने के लिए जो आपका चिकन का भुना हुआ कीमा होता है वो तो रेडी है। तो खैर मैं आपको बता रही हूँ वैसे ही, लेकिन मैं आपको तैयार करके भी बता दूँगी, ठीक है। जब तक के लिए वेट कीजिए। अच्छा, ये मैंने आपके साथ एक चीज़ शेयर करनी है। अभी मैं हस्बैंड के साथ गई थी इम्तियाज़, तो वहाँ से मैंने अपने लिए ये टू मॉइस्चराइज़र लिए हैं, नादिर दिखाएं। तो वो जो है, जो क्या नाम है येलो वाला है, वो जो है वो जैसे स्किन ड्राई हो जाती है, तो ये मुझे सैंपल में मैंने ट्राई किया, उन्होंने सैंपल दिखाया तो मुझे काफ़ी यूज़फुल लगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। ये देख ली करीब से, ये इम्तियाज़ से आप भी बाय कर सकते कर सकते हैं। ये मुझे टू हंड्रेड के करीब, मतलब टू हंड्रेड का एक है और उसके साथ एक फ़्री मिला है मुझे। तो ये मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ हस्बैंड के हाथ पे, ठीक है।
अच्छा ये देखें, क्या नाम है, बिल्कुल छोटा सा मैंने डॉट डाला है। अब आप इसको अप्लाई करके दिखाएँ और फिर अब मैं आपको दिखाऊंगी कि उस हाथ में और इस हाथ में कितना फ़र्क है। मतलब मैंने जो इसको आप एक दो यूज़ के बाद भी आप देखिएगा कि इसका जो जो यूज़ आप कर रहे हैं तो आपकी स्किन कितनी स्मूथ एंड ग्लोइंग हो जाएगी। और उसका जो दूसरा वाला है, ये मैंने येलो वाला अप्लाई किया है, ये वाला, ये बहुत अच्छा है। और दूसरा जो है वो जो फेयरनेस में है, मतलब आपकी स्किन को फेयर भी करेगा और ये जो है ये सॉफ्ट करेगा। तो नादिर आप ख़ुद बताएं, देखें ये देखें, ये देखें, ये करीब से मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखें।
काफ़ी डिफरेंस है इसमें उस हाथ में दोनों में।
और इसका पीछे वाला हिस्सा देखें, ये कितना मतलब जैसे अच्छा सा हाथ लग रहा है, प्यारा सा। जैसे आप किसी से बात भी करेंगी या आपके हाथ वीडियो में भी प्रेजेंट होंगे तो आप देखें आपके हाथ कितने प्यारे लग रहे हैं। और उसमें और इसमें डिफरेंट देखें। अब मैं हमदान दो, ये देखें हमदान ना वीडियो बनाने नहीं दे रहे हैं और क्या नाम है ना दोनों से खेलने में लगे हुए हैं। अभी मैं इनसे बहला के दूसरा वाला लेती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ कि वो उसका मतलब यूजिंग कैसी है। अच्छा ये दूसरा है, नादिर अप्लाई करें, थोड़ा सा लेते ना आप। नादिर एक्साइटेड हो गए है ना नादिर?
बस मैं लगाता नहीं हूँ, आपकी फरमाइश पे लगा रहा हूँ भाई।
कोई बात नहीं, ये पता है उन्होंने कहा है कि ये आप अपने जैसे हमदान है ना वन ईयर के, ये देखें रो के बाबा की गोद में बैठे हैं और इनको दोनों चाहिए। अब नादिर बताएं, ये देखें दोनों प्यारे कितने हाथ लग रहे हैं, आप खुद बताएं
वाकई में काफ़ी डिफरेंस है।
है ना।
तो ये जब नमाज के लिए वज़ू वगैरह करने के बाद लगा सकते हैं, कोई मसला तो नहीं?
या आप फेस पे भी लगा सकते हैं नादिर, जो कुछ अगर आपको लगता है कि मुंह पे भी लगा लें थोड़ा बहुत,
अच्छा हाँ।
ठीक है ना। रात को अपने हाथों पाँव पे आप लगा के सोएं और कितने नरम और मुलायम आपके हाथ हो जाएंगे।
मर्द के हाथ तो मेहनत वाले होने चाहिए, ये तो लेडीज़ का काम है, तो मैंने अप्लाई करके बता दिया।
<laughs> अच्छा उन्होंने कहा है कि मैं इस क्यूटी पाई को भी लगा सकती हूँ। हमदान खोल लिए।
बाबा आप खा रहे हो ये? नहीं
दान को लोशन वगैरह खाने का इतना क्रेज़ है ना।
नहीं बेटिया,
नहीं बेबी,
आओ इधर आओ।
मैंने फिफ्टी रुपीज़ का ना पाँव में या आप हाथ में भी पहन सकते हैं, छल्ले हैं और देखें कितने प्यारे हैं ना। तो मैं ये भी लेकर आई थी, ग्रॉसरी की थी तो मैं हमने हमदान के कुछ कपड़े लेने थे, तो कपड़े मुझे पसंद नहीं आए, मुझे ये अच्छा लगा तो मैंने ये ले लिया। पता नहीं आप लोग को क्लियर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, लेकिन ये कि बहुत प्यारे हैं ये। तो जिस जिसको भी लेने हैं वो भी जाके इम्तियाज़ से ले ले। फिफ्टी रुपीज़ इसकी प्राइस है। और मैंने आपके साथ इन दोनों का भी रिव्यू बता दिया है, बहुत अच्छे हैं यूज़ में।
एक बार फिर से देख लें और यहाँ हमदान ने पाउडर गिरा दिया। हमदान बहुत शरारती हो गए। तो यहाँ पर हमारा मज़ेदार सा खौसा तैयार है और इसके साथ हम ये स्लिम्स इंजॉय करेंगे ऊपर क्रम्स के लिए। और क्या नाम है, रेसिपी फुल आपके साथ शेयर इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि हमदान बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो रहे थे क्योंकि उनको ज़ुकाम हुआ हुआ है। तो इसलिए नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह फिर जब कभी ट्राई होगा तो इंशाल्लाह मैं फिर आपके साथ फुल रेसिपी शेयर करूँगी। और क्या नाम है, बस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।